हेलो दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे हैं महत्पूर्ण संगठनों के बारे में तो इसमें हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में बात की थी आर्केटिक काउंसिल के बारे में ठीक अब इसमें बात करेंगे हम लोग नाटो के बारे में नौर्थ अट्लांटिक ट्रेटी और्गनाइजेशन के बारे में याद रखिए आपके जितने भी और्गनाइजेशन से समद्धी लेक्चर कतम होते जा रहे हैं वो सभी महत्पूर संगटनों के नाम से जो आपकी पले लिस्ट सूची बनी हुई है उसी में डले हुई है ठीक नाटो उत्री अट्लांटिक इसकी स्थापना की बात करें हम लोग तो 4 अपरेल 1949 को हुई इसकी स्थापना कब हुई 4 अपरेल 1949 को इसका मुक्यारा है व्रोसेल्स वेल्जियम में याद रखिए यह राजनितिक और सेन गठवंदन है यूरोपिय और उत्री अमेरिका देशों का यह गठवंदन है ठीक यूरोपिय और उत्री अमेरिका की देश इसमें सामिल है इसका उन्तीसवा देश था सदस उन्तीसवा मॉन्टेनी गो और तीसवा है मैसीडोनिया फिक्रिया सुरू होगा इसके लिए ठीक है पिक्रिया में भाग लेने की अनुमती नहीं है कि नहीं जो चालीस गयर सदस्ती है सहयोगी देश है याद रखिए तो याद रखना है आपको इसकी स्थापना हुई चार अप्रेल उन्नीस सो नंचास को इसका मुख्याला है वरुसेल्स वेल्जियम यह राजनेत को संगठ रिक्षण है इसमें यूरोप्य है ओत्री अमेरिका की देश सामय वह यह लक्षों की बात करें हम लोग सदस्थ देशों को तो सदस्थ्था सुरक्षा पितरक्षा के लिये सहयो मंचोख last कराना लोक्तन्त लोक्तांत्रय क्मूलों को बढ़ावए देना इसकी लक्षों में सामेले इसके प्रिष्ट भूमी की बात करें उद्देश और प्रिष्ट भूमी 1917 में सोविय संग एवं पश्चमी ताक्तों किसे टकराओ के कारण इसकी स्थापना कीगे दूसरे विश्योद्ध के बाद पूर्वी और पश्चमी ताक्तों भी बीच टकराओ से इसकी स्थापना हुई इसी का पाईडाम था नाटो उत्री अटलांटिक संदी या वसेंटर संदी के लिए जरिये ठीक है इसकी स्थापना हुई चार अपलेड उनिसो नन्चास को बायरेस अस्थापक सदसों की हस्ताक्चर की बाद इसकी स्थापना हुई इसकी सक्तियों की बात करें हम लोग नाटो की सक्तियों की तो यूएन के चार्टर के अनुच्छेद इंक्यावन में इनकी सक्तियां दीगें कुल 14 आर्टीकल हैं इसमें अगर नाटो के किसी एक सदस्य पर हमला होता है तो वो सभी सदस्य देशों पर हमला मना जाएगा ठीक है कारेओं की बात करें इसके तो नेड़े इबं सुझाओ देना सुरक्षा मुद्दे पर सलाय एवं सुजायों की माद्यम से नेड़ लेना मिसन एवं ओपरेशन संकट की इस्तिती में नाटो सक्किरी रूप से भाग लेता है नए भरते खत्रों के लिए तेयार भी रहता है यह था आपका नाटो याद रखिए इसके अभी करेंट में सेकेटरी है जैन्स एस्टोड लेटेन बढ़ गे इसकी दो भासा है इंगलिस और फ्रेंच नाटो की दो भासा है ऑफिसियल है इंगलिस और फ्रेंच ठीक तो यह था आपका नाटो आगे हम लोग बात करेंगे गौल को ओपरेशन ट्रेटी के बारे में ठीक